हेलो गाईज, वेल्किम टो अनादा व्लॉग, अभी मैं खाना बना के आई थे, इसलिए मेरे फेस के हालत ऐसे है, और मुझे नहाना भी है, तो मैं कंडीशनर भी लगा लिया बालो में, अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दू, मैं जब भी शैंपू करती हूँ, शैंप को बोड़े थी, कैमरे के तरफ देखे स्माइल करने के लिए, and finally, she smiled at the camera, बहुत ही प्यारी लगई थी, अभी मुझे नहाना है, because सुबे मेरी फ्लाइट है, बहुत सुबे भी नहीं है, ऐसे आठ बचे है, पर मैं नहाना, बालो को सेट कर लूँगी, at least, तो सुबे ऐसे न आते हैं हम एक्दम, सुने से पहले ऐसे भी मैं कभी-कभी प्रेफर करती हूँ नहाना, जब मुझे ऐसे हल्थ सही लगे, कभी-कभी सर्दी जुकाम में ऐसे फील होता है, तो नहीं नहाती, और यह जो कपड़े जो भी होता है, हमारे हम नहीं सुखाते है, because अभी ऐसे भी जबी हम बैट शीट्स वगेरा धो देते हैं, क्योंकि हम बहुत सारे बैट शीट्स यूज करते हैं, दो कमरे हैं, उसमें दो बैट शीट्स होते हैं, बैट पर और दो सोफे में भी बैट शीट्स लगते हैं, because अब पैनी सोफे में वो बाल चिपक जाती है, इसलिए एक कोजी कोजी सा फिलिंग देते हैं, तो हम सारे लाइट बंद करके मिनेचर जला के कभी ऐसा अपना टाइम जो स्पैन करते हैं, वो शाम को बैठे बाते करते हैं, अच्छा लगता है, पर वो एक साइज से ट्विस्ट हो गया था, जो मैं अभी नहीं करूंगी, पूरा खोल मेमरी का जो कोड़ेप्ट हो गया था, उसमें उनिफॉर्म वाला क्लीप रखा हुआ था, अभी मैं आपको दिखा दूंगी कि उनिफॉर्म कैसे, मतब किते अच्छे से आयन करता है, जितने सारी चीज़े मैं आयन की हूँ, इससे सबसे बेटर आयन करता है मेरे उनिफॉर को अभी मुझे यहां पर काम करते हुए पांच साल से भी ज्यादा हो गये और इसको काफी साल पहले ले ले लेनी चाहिए थी, मैंने पांच साल से कितना ज्यादा स्ट्रगल किया है उनिफॉर्म आयन करते समय वो नॉमल वाले आयन से, एक आधा उनिफॉर्म जलाई भी और यह भी रिलाइज केया मैंने, इससे जब मैं आयन करती हुए जो पहनने के बाद क्रिसेस हो जाती है वो काफी कम होती है और थोड़े साल पहले ले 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 लेती है तो और अच्छा होता, यह कोई ऐसे नामचीन ब्रांड के भी नहीं थे, मतलब जो इलेक्टरोनिक्स ब रुपे या सारे चार्जदार ऐसा था और इसका प्राइस था दो हजार साथ सो रुपे तो इसलिए मैंने ये वाला ले लिया था आप इसको कहीं पर भी हैंग कर सकते हो बस थोरा से स्टीम जम जाती है उसको पोछा लगाना पड़े का अगर मेरे जैसे आप कोई ऐसे बुड कोई भी चीज से ज्यादा हो जायना तो अच्छी नहीं होती है ओवर कैजूल होना भी अच्छा नहीं है ओवर सीरियस होना भी अच्छा नहीं है तो एक बालंस मेंटें कर नहीं होती है मेरा जो यह वाला नाइंट सूट है ना इसका स्ट्रैप अजस्टिबल नहीं है तो थोड़ा नीचे आ जाता है काश इसमें अजस्टिबल होता स्ट्रैप तो मैं यहां तक ऐसे करके रख सकती थी पर घर पे ऐसे कोई होते नहीं है सुबह मेरा हस्बिन निकल जाते हैं 11-11 रात को फिर लोटते हैं 10 बजे तक मैं और पेनी दिन बढ़ अकेले अगर मेरी फ्लाइट नहीं है तो पर अगर मेरी फ्लाइट है तो हम एजस्ट करते हैं टाइमिंग और हम तीनों ही रहते हैं आसपास में भी कोई नहीं ता पर कभी कभी वीडियो बनाने के लिए मैं है उसके उपर से जो सकी निकल जाती है तो तब दो तिन दिन वो नहीं जा पाती है दोर पाती है इसलिए हम तो इसलिए क्वरे की ले बार हमेशा मुझे पूचने के लिए जाती है की थोड़ा और मिल सकता है की नहीं दे सकते हैं अभी बहुत ज्यादा इस citizen के लिए तो तो उनको मालूम नहीं था उन्होंने थोड़ा ज्यादा राइस बना दिया तो कल तक वो खड़ा हो जाएगी इसलिए हम रात को खा लेंगे खतम कर देंगे इसको पहले भी मेरे पास कोई थे जो खाना बनाते थे मेरे लिए पर अभी करीब एक साल से मैं खुदी बना रही थ तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होड़ी थी और मैं जब घड़ गई थी सबने मुझे बोले कि मैं बहुत ज्यादा पतली हो गई मेरे हजबन भी थोड़ा सा वेड लूस किया है वर्क प्रेशर के वज़े से और खाने पीने में थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा भी है जो में वारत को ना प्ल — गदंट है चाह Mira काफी जर, मैं आचकर यहाबिच बनाए कि रात को सोने इक बर मेरे सकडियूल चेक कर लेती हूं जब मैं इनने– क्या तो देखा कि मेरी जो फ्लाइट थी सुभे की वो हटा दिये हैं हाला कि मेरे जो सालरी है वो मेरे फ्लाइट के ऊपर डिपेंड करती है मत अब जितना ज्यादा फ्लाइट करूंगी उतना ही ज्यादा सालरी आएगी पर जब यह से सुभे की फ्लाइट हटा देते हैं मु करके काने मांगेंगी के प्रिश्जान अब भी एद्ण करेंगी और जरूरत नहीं वांगे तो परिफ यहां ल्न Ugh कब याध रए तक नशेर्छ कर्ने में जूकों करती है जो çıktı भी जरूरत नहीं है रिए और यह थोड़ा बहुत health conscious हो तो आप चिया से रात को भीगो के सुभे सबसे बेटर है सुभे उठकर उसका पानी पी ले ना यह वाले कमड़े में ना मैंने यह लगाए है नए इसका सारी क्लिप्स में लिए हुए थे पता है जिस दिन वो लगाने के लिए आये थे पर वह मेमरी कार से जंप करके बाहर निकल जाती है वो घर पे ऐसे पढ़ा हुआ था तो मैंने सोच है यह वाले जो वाल है यह थोड़ा से डैंप वाइस में इस पर मैंने उसको लगा दिया मेरा आइडिया था माई हस्बेंड वास सेंग की नहीं लगाओ खडाब हो जाएगा यहां पर मत क क्रिकराना से दूपए मेरी कैसी लग आपको आज सेकेंडे था टा वह ले डिदै थी खाना बनाने कवि लिए कल तो मैं खुदी चाहे बनाई थी पर आज वो पहली बढ़ी बना रही थी चाहेम पहली मेरी आंट थी यह को शबमेरी किने इस जासे बनाते है क्यों कि मैंने स यहां पर मैं आपके comments के reply कर रही थी जब भी मुझे time मिलती है ना मैं आपके comments परती हूँ और reply भी करती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है यहां पर मैं पढ़ते परते अपने अपमे smile भी कर रही थी आप लोगों ने बहुत अच्छा अच्छा sweet sweet comments किये हैं thank you so much guys आप लोग इतने अच्छे से लिखते हो इतने बड़े बड़े paragraph जैसे लिखते हो मुझे पढ़ते समय बहुत ही अच्छा फील होता है और बहुत जादा grateful भी महसूस करती हूँ मैं कि आप लोग मेरे videos में इतना ज्यादा engage होते हो मेरे साथ connect करते हो मैं भी आपके साथ बहुत जादा connect करती हूँ जब मैं ये सारे comments पढ़ती हूँ आप सब के लिए बहुत ज्यादा प्यार from the bottom of my heart और यहां पे देखो मैं हमेशा मेरे दोस्तों के पास complain करती हूँ कि मेरे husband मुझे seriously नहीं लेते पर उसके लिए जिमेदार मैं हूँ क्योंकि मैं ऐसे behave करती सामने अभी I think I should stop this क्योंकि अभी उनको मुझे seriously लेना चाहिए और मैं इस वीडियो को यहीं पर खतम करूंगी आपके साथ मैं फिर से मिलूंगी नए व्लोग पर तब तक के लिए आप अपना धियान रखना और बहुत-बहुत खुश रहना बाबाई टेक केर